चिकिन तंदूरी घर में बहुत ही आशान तरीकों से बनाई जाती है और यह काफी जटपट बनती है तो यहाँ चलिए हम बनाते हैं इसके लिए मैंने मसाले में अद्रक लिया है और लेशन जीरा और काली मिर्चली है और थोड़ी गरम मसाला लिये इन सभी को आप पीस लें पीसने के बाद इसमें मैंने वन थर्डी स्पून हल्दी पॉडर मिलाया है एक चमच धनिया के पॉडर लिया है और लाल मिर्च आप अपने टेस्ट के अनुसार लें यहां मैं करीब एक चमच लाल मिर्च भी ली हूँ और इसे अच्छी तरह से आप मिक्स कर लें यहां मैंने दो चमच दही लिया है और नमक भी स्वाद के अनुसार लिया है चिकन को मैंने अच्छी तरह से लेक पिस लिया है और इस अच्छी तरह से धो कर कट लगा दी यहां मैंने मसाले में दही और नमक डाल कर इसे काफी अच्छे से फेट कर मसाले को मैंने तयार कर लिया है यहां मैं चिकन के ऊपर अच्छे से मसाले को रब करूंगी और जो चिकन के लेक पीस ही लेंगी तो अच्छा बनता है काफी टेस्टी और इनमें मसाले को जो मैं उपर कट लगाई हूं चिकन में उसमें अच्छे से मसाले को आप भर दे तो इससे बहुत ही स्टेश्टी और स्वाधिस्ट बनती है और फिर इसे आप ढग कर एक से डेड़ घंटे के लिए इसे छोड़ दे एक से डेड़ घंटे जब यह अच्छे से मसाले इसके अंदर इन कर जाए तो यहां मैंने एक पैन लिया है इसमें तीन चम्मच बड़ा टेवल इस्पून सरस्रो का तेल लिया है और इसे अच्छी तरह से गर्म कर ले गर्म करने के वाद सभी लेक पिसको आप इसमें में हैं एक साइट डाल दे और थोड़ा मसाला बचा के रखें उसे फिर अपोजिट साइट डालना होगा जब और चिकन का जो मसाले के क्वांटिटी है वो मैं डिस्क्रिप्शन पॉक्स में दे दूंगी और इसे ढग दे चार से पाच मिनट स्लो फ्लेम पर ढग कर पकाए फिर यहां मैंने ढकन को हटाया और देखा हमारे चिकन थोड़े हलके पक चुके है एक साइट तो इसे बहुत हलके हाथ से इसे पल्टेंगे नहीं तो तूटने का डर रहता है तो इसे समाल कर आप पलट ले और इसमें जो नीचे तेल मसाले आपको दिखेंगे उसे कटे हुए अस्थान पर चमच से ढ़ा उठा कर लेक पिस पे जो कटे हुए भाग है वहाँ पर डाल दे तो इसे मसाले अंदर तक जाती यहां मैंने बचे हुए जो मसाले रखे थे पलटने के बाद दूसरे साइड मैं थोड़े थोड़े सभी पर डाल कर उसे फैला दूँगी मैंने मसाले को सभी चिकेन के लेक पिस पर फैला दिया और फ्लेम हमेशा स्लो ही रखेंगी और इसे पुना आप ढगकर 4-5 मिनट तक पकने देंगी 4-5 मिनट के बाद आप इसे हटाएं देखिए हमारी तेल हल्की हलकी छुठ चुकी है तो इसे तेल में ही थोड़े देर तक पकाते रहें ताकि जब आपकी चिकेन पक जाए थोड़ी कड़ी पक जाए उपर से सिकी वी तो यहां मैं गैस बंद कर दिया और जाली एक गैस पर डारेक्ट इसे जाली रखकर उस पर मैं चिकेन के लेकपीस को रखकर उसे धीरे धीरे पलट पलट कर सेखूंगी इससे बहुत ही स्मोकी फ्लेवर आती है और बहुत ही खाने में स्वाधिश्ट लगती है तो इस तरह से आप लेकप्रिस को सेख लें आप इसे जरूर ट्राइ करें घर पर बनाकर यह बनाना बहुत ही असान है और जहटपड बनती है आप मेहमाना तो अगर वो non-wich खाते हो तो उन्हें बहुत ही पसंद आएगी आप जरूर एक बार ट्राइ करें आप इसे